MobiKwik verification code not received problem. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने मोबीक्विक ऐप पर यदि आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड नहीं मिल पा रहा, आपका मोबाइल में नहीं आ रहा है, तो कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं गेट ओटीपी मैंने किया, काफ़ी कुछ मैंने ट्राई किया, लेकिन यहाँ पे जो है मेरा मैक्सिमम लिमिट भी ख़त्म हो चुका है, तो इसी वजह से मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों, आपको क्या करना होगा, आपको जाना है यहाँ पे, देखिए सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे, ठीक है। आपको जाना है सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे और एकदम नीचे आपको ऐप मैनेजमेंट में आना, ठीक है। हो सकता है आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से शो करे। तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद में सबसे पहले आपको ढूंढ लेना है मोबीक्विक, ठीक है। तो चलिए हम अपना मोबीक्विक ऐप ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे मोबीक्विक मोबीक्विक यहाँ पे आ चुका है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ परमिशन पे जाना है और ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है और ये तीन तो आपको अलाउ करना ही करना है, ठीक है। S M S storage phone, ये करने के बाद में आपको बैक आना है और एक बार बैक चले आइए और यहाँ पे एप्लीकेशन पे आने के बाद में आपको यहाँ पे ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट करके मैसेजेस आपको ढूंढ लेना है, ठीक है। तो चलिए हम अपना मैसेजेस ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको जाना है, परमिशन पे जाना है और परमिशन पे जाके ये तीन आपको अलाउ करना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको जाना है अपना मोबीक्विक ऐप पर। चलिए हम अपना मोबीक्विक ऐप पर फटाक से चले जाते हैं और अपना मोबाइल नंबर भर के देखते हैं कि ओटीपी हमें रिसीव्ड होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम चलिए भरते हैं अपना mobile number seven double zero five one seven eight seven two nine. तो ये भर दिया, गेट ओ टी पी पे मैंने क्लिक किया और जैसे ही मैं ओ टी पी पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे ओ टी पी आता है कि नहीं। तो यहाँ पे ओ टी पी जो है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिटेक्ट हो जाना चाहिए। तो चलिए कुछ देर वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि ओ टी पी आता है कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे ओटीपी आ चुका है और मेरा यहाँ पे मोबीक्विक जो है ये भी खुल चुका है, ठीक है। आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा बहुत टाइम लग गया था मुझे, आप देख सकते हो यहाँ पे भी बताया जा रहा है कि your MobiKwik one time password is four zero four eight one three. तो यहाँ पे दोस्तों आ चुका है और इस प्रकार से दोस्तों आप ओटीपी का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.